Welcome to PK classes. आज हम बात करने वाले हैं Diesel cycle की। तो Diesel cycle की हम बात करेंगे, इसके पहले ऑटो साइकिल की अपन बात कर चुके हैं इसके पहले वाले वीडियो में। आज मैं बात करने वाला हूं Diesel cycle की। तो दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपको बहुत ही आसान तरीके से कोई भी इंजीनियरिंग का टॉपिक समझ में आए तो उसके लिए आपको एक ही चैनल है हिंदी में सरलता से समझने का, एकमात्र चैनल यूट्यूब चैनल है, वो है PK Classes. ओके, तो यदि आप चाहते हैं कि आपको <clears throat> सारे वीडियो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड मिलें तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। देन यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक भी करना है और लास्ट में बेल आइकॉन का बटन प्रेस करना है, जिससे आपको आने वाले न्यू वीडियो की जानकारी मिल सके। ओके, चलिए, तो वीडियो आप अंत तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि इसकी Efficiency है, उसका Derivation भी है, तो उसके लिए आपको लास्ट तक ही देखना होगा तो ही आप समझ में समझ पाएंगे। ओके, चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं Diesel cycle की, कि जो Diesel cycle है, ये Diesel cycle होती क्या है। तो जो Diesel cycle है, Diesel cycle क्या होती है कि ये डीजल इंजन पे काम करती है। दोस्तों, जो Diesel cycle है वो किस पे काम करती है? डीजल इंजन के ऊपर काम करती है। ओके, तो ये किस पे? डीजल इंजन पे काम करती है। और Diesel cycle को डॉक्टर रुडोल्फ डीजल ने 1897 में बनाया था। इस साइकिल में जो हीट है, ऊष्मा, ये हमारी किस पे? कांस्टेंट प्रेशर पे सप्लाई होती है। और इस साइकिल में ऑटो साइकिल की तरह ही चार प्रोसेस होती हैं, लेकिन इसमें दो एडियाबैटिक प्रोसेस होती हैं, एक कांस्टेंट वॉल्यूम और एक कांस्टेंट प्रेशर। ये डिफरेंस है। ओके, चलिए, तो जो डीजल इंजन है इसको हम सीआई इंजन के नाम से भी जानते हैं, जिसको हम कंप्रेशन इग्निशन इंजन कहते हैं। ओके, चलिए, इसके बाद Diesel cycle. अब हम बात कर रहे हैं किसकी? Diesel cycle की। तो जो Diesel cycle है, Diesel cycle का यहाँ पे P V and T S diagram दिया गया है। जो Diesel cycle है, तो Diesel cycle क्या होती है, इसमें जैसे कि आपको पहले भी बता चुका हूं कि सक्शन स्ट्रोक को हम रिप्रेजेंट नहीं करते हैं डायग्राम में, क्योंकि जो सक्शन होता है वो हमारा कांस्टेंट प्रेशर पे होता है। ओके, तो यहाँ पे जो हमारी Diesel cycle है इसमें चार प्रोसेस हैं, वन टू थ्री फोर और वन। ओके, तो जो प्रोसेस वन टू है, ये वन टू प्रोसेस हमारी होती है compression process, adiabatic compression process, और एडियाबैटिक को ही हम आइसेंट्रोपिक बोलते हैं दोस्तों। तो जो आइसेंट्रोपिक कंप्रेशन प्रोसेस है, इसमें क्या होता है कि जो हमारी एयर सिलेंडर में आती है सक्शन स्ट्रोक में, ये एयर सिलेंडर के अंदर सक्शन के बाद जब कंप्रेशन स्ट्रोक आता है तो उसमें क्या होती है, कंप्रेस्ड होती है और आइसेंट्रोपिकली कंप्रेस्ड होती है, जिससे क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज होता है, करस्पॉन्डिंग टेम्परेचर बढ़ता है, लेकिन जो आयतन है वो हमारा सिलेंडर के अंदर कम हो जाता है, जिससे प्रेशर बढ़ जाता है। ओके, इसके बाद प्रोसेस टू थ्री है। तो जब हमारा कंप्रेशन स्ट्रोक कंप्लीट होता है तो क्या होता है कि पिस्टन हमारी टॉप बॉटम से कहाँ पहुंचती है, टॉप पे पहुंच जाती है, तो हमारा एयर कंप्रेस हो गई। अब कंप्रेस होने के बाद क्या होगा कि जो हमारा डीजल है वो इंजेक्ट होगा, फ्यूल इंजेक्टर डीजल को इंजेक्ट करेगा कांस्टेंट प्रेशर पर, तो क्या होगा, कंबस्चन होगा, फ्यूल हमारा है वो जलेगा। तो यहाँ पे जो प्रोसेस टू थ्री है इसमें हमारी क्यूएस अमाउंट में हीट सप्लाई होती है। ओके, टू से स्टार्ट होती है जो कि थ्री तक चलती है। तो जो प्रोसेस टू थ्री है यह कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है जिसमें हमारी हीट सप्लाई होती है। और हीट कितनी सप्लाई होती है, ये है M C P T three minus T two, जिसमें एम आपका मास ऑफ गैसेस है, सी पी आपकी कांस्टेंट प्रेशर पे स्पेसिफिक हीट है and T three minus T two change in temperature है। ओके, चलिए प्रोसेस जो टू थ्री है इसमें पॉइंट थ्री है वो हमारा कहलाता है कट अप पॉइंट, क्योंकि टू से हीट सप्लाई स्टार्ट होती है, प्रारंभ होती है और पॉइंट थ्री पे क्या होती है, खत्म हो जाती है, जिसको हम बोलते हैं बंद। तो जिस पॉइंट पे बंद होती है that point is a cut off point, जिसको हम रो से डिनोट करते हैं। जो हमारा कट ऑफ रेशो होता है वो हमारा होता है रो। तो इस पॉइंट को point three is a cut off point. Okay, चलिए, तो जो प्रोसेस हमारी थ्री फोर है, जब हमारी हीट सप्लाई हो चुकी है तो जो हमारी गैसेस सिलेंडर में है ये हमारी क्या होंगी, फैलेंगी, एक्सपेंड होंगी। एक्सपेंड होंगी तो क्या होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होगा और प्रेशर हमारा डिक्रीज होगा। तो जो प्रोसेस थ्री फोर है यह प्रोसेस एडियाबेटिक एक्सपांशन प्रोसेस होती है, जिसमें गैसेस हमारी सिलेंडर के अंदर क्या होती हैं, एक्सपेंड होती हैं। ओके, इसके बाद प्रोसेस फोर वन, तो जो फोर वन है तो फोर वन जो है वो हीट रिजेक्शन प्रोसेस है, लेकिन हीट जो रिजेक्ट हो रही है वो हमारी कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट रिजेक्ट हो रही है, जिसको हम क्यू आर से नोट किए हुए हैं। तो जो हीट रिजेक्ट है वो हमारी कितनी है, M C B, C B मतलब specific heat at constant volume, और T four minus T one. तो जो प्रोसेस फोर वन है ये हमारी हीट रिजेक्शन प्रोसेस है, इस प्रोसेस में हीट रिजेक्ट होती है तो हमारी ये चारों प्रोसेस हैं वो कंप्लीट हो जाती हैं। ओके, इसका T-S डायग्राम दिया हुआ है। T-S में आपका जो एडियाबैटिक प्रोसेस है वन टू, उसमें एंट्रोपी कांस्टेंट होगी क्योंकि कोई हीट सप्लाई नहीं हो रही वन से लेके टू तक, तो एंट्रोपी क्या है, कांस्टेंट है। और जो हमारी थ्री फोर है वो भी हमारी एडियाबैटिक एक्सपांशन प्रोसेस है, तो इसमें भी हमारी क्या है, एंट्रोपी कांस्टेंट है। लेकिन टू से थ्री तक हीट सप्लाई होगी तो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, और फोर से वन में हीट रिजेक्ट होगी तो टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं इसकी Efficiency. Efficiency जो होती है, Efficiency क्या होती है तो इसकी हम बात करेंगे। तो Efficiency के लिए हमने मान लिया, कंसीडर किया M K G mass of air used as a working substance, क्योंकि एयर स्टैंडर्ड साइकिल के नाम से भी जानते हैं, तो इसमें जो Working सबस्टेंस उपयोग करते हैं वो हमारी होती है एयर। तो इसमें हीट सप्लाई जो है वो हमारी होती है heat supply M C P T three minus T two, क्योंकि हीट को हम जानते हैं हीट होती है Q equal M C D T, जिसमें M mass of air, C specific heat and D T change in temperature. Heat rejection Q R equal M C V T four minus T one. तो Efficiency क्या होती है, Efficiency होती है work done upon heat supply. तो इसमें जो वर्क डन है, वर्क डन हमारा किसका डिफरेंस होता है, heat supply minus heat rejection का जो डिफरेंस होता है ये हमारा क्या कहलाता है, वर्क डन। ओके, तो ये हमारी Efficiency हो जाएगी, जिसको हम हिंदी में दक्षता बोलते हैं। तो Efficiency Q S minus Q R upon Q S, दोनों की हमने वैल्यू पुट किए, M C P T three minus T two minus M C V T four minus T one upon M C P T three minus T two. Okay, तो इसमें जो हमारा कॉमन आ रहा है इसको हम कॉमन ले लेंगे। कॉमन हमारा क्या आ रहा है, एम कॉमन आ रहा है, और दूसरा हमारा सी पी हम कॉमन ले लेंगे। तो इसको हम सेपरेटली डिवाइड किए तो मास कैंसिल हो जाएगा, C P C P first cancel हो जाएगी, इसके बाद सी वी अपान सी पी, लेकिन हम जानते हैं कि सी पी अपान सी वी जो होता है वो कहलाता है स्पेसिफिक हीट रेशो। ओके, जिसको हम गामा से डिनोट करते हैं, लेकिन यहाँ पे सी वी अपान सी पी तो ये हो जाएगा वन अपान गामा। ओके, चलिए, तो ये हमारी Efficiency बचेगी one minus T four minus T one upon gamma T three minus T two, जिसको हम नाम देंगे इक्वेशन फर्स्ट। ओके, अब इसके आगे अब हम लेंगे प्रोसेस वन टू, जो कि हमारी एडियाबेटिक प्रोसेस है और एडियाबेटिक में पीवी गामा इक्वल कांस्टेंट होता है, जो कि एडियाबेटिक लॉ कहलाता है। कांस्टेंट क्या है? एंट्रोपी है। ओके, तो इसमें हम जानते हैं कि जो हमारी एडियाबेटिक प्रोसेस है इसमें होता है T two upon T one equal V one upon V two power gamma minus one. चूंकि V one upon V two हमारा कंप्रेशन रेशो होता है जिसको हम आर सी से डिनोट करते हैं, तो V write at place of V one upon V two equal R C. तो हमारी टी टू की वैल्यू हो जाएगी T one R C power gamma minus one. Okay, चलिए अब हम लेते हैं प्रोसेस टू थ्री। तो जो टू थ्री प्रोसेस है इसमें हमारा प्रेशर कांस्टेंट है, तो इसमें T three upon T two equal V three upon V two. Okay, तो जो हमारी V three upon V two है ये है हमारा कट ऑफ रेशो। कौन सा रेशो है? कट ऑफ रेशो, जिसको हम रो से डिनोट करते हैं। ओके, तो हमारी टी थ्री इक्वल हो जाएगा टी टू इंटू रो, जिसमें हमने टी टू की वैल्यू पुट कर दी है तो ये हमारी बन गई T one R C power gamma minus one into rho. तो ये हमारी टी थ्री की वैल्यू हो गई T three equal T one R C power gamma minus one into rho. चलिए नेक्स्ट हम प्रोसेस लेंगे थ्री फोर। तो जो प्रोसेस थ्री फोर है ये हमारी एडियाबेटिक एक्सपांशन प्रोसेस है, तो इसमें भी एडियाबेटिक लॉ अप्लाई होता है, PV gamma equal constant, constant क्या है? एंट्रोपी। तो जिसमें हम जानते हैं कि T three upon T four equal V four upon V three power gamma minus one. तो अब V four equal V one है, तो हमने वी फोर की जगह पे किसको रख दिया? We one को रख दिया, तो ये हो जाएगा हमारा V one upon V three. अब यदि हम दोनों साइड we to का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो V write V one upon V two into V two upon V three power gamma minus one. तो हम जानते हैं कि जो V one upon V two है ये होता है R C compression ratio, and V two upon V three है ये होता है कट ऑफ रेशो। तो ये आपका किसमें वन अपान रो आएगा, क्योंकि जो कट ऑफ रेशो है वो होता है V three upon V two, लेकिन यहाँ पे है V two upon V three, तो इसको हम क्या लिखेंगे? वन बाय रो। तो यहाँ पे हमारी T three upon T four equal हो जाएगा आर सी अपान रो की power gamma minus one. Okay, तो हम यहाँ पे टी फोर की वैल्यू निकाल लेंगे, T three T four equal T three upon R C upon rho की पावर गामा माइनस वन। तो यहाँ पे हम टी थ्री की वैल्यू पुट कर देंगे जो कि हमारी T one R C power gamma minus one into rho है। ओके, अपान नीचे कोष्टक को ब्रेक कर देंगे तो जो हमारा R C power gamma minus one into one upon rho की पावर गामा माइनस वन हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा, R C power gamma minus one हमारा कैंसिल हो जाएगा, जो वन अपान रो की पावर गामा माइनस वन है तो रो की पावर गामा माइनस वन हमारा ऊपर पहुंचेगा। तो जैसे ये ऊपर पहुंचेगा तो क्या होगा, सेम क्या बचेगा, T four equal T one rho into rho की पावर गामा माइनस वन। तो जो रो है इस पे प्लस वन की पावर है, तो मल्टीप्लिकेशन में पावर ऐड हो जाएंगी, तो हमारा फाइनली टी फोर इक्वल क्या बचेगा, टी वन रो की पावर गामा। ओके, अब हमें क्या करना है कि जो हमारी वैल्यू है, किस किस की वैल्यू है, ये हमारी वैल्यू है T two, T three and T four. इस वैल्यू को हमको इक्वेशन फर्स्ट में पुट करना है, इक्वेशन फर्स्ट में रखना है। तो इसमें हमने पुटअप किए तो Efficiency इक्वल वन माइनस कोष्टक में टी वन रो की power gamma minus T one upon gamma कोष्टक T one rho into R C power gamma minus one minus T one R C power gamma minus one. तो यहाँ पे टी वन कॉमन आ जाएगा, नीचे आपका T one into R C power gamma minus one common आएगा, तो ये हमारा T one T one cancel हो जाएगा। तो फाइनली जो बचेगा वो हमारा बचेगा Efficiency diesel cycle की वन माइनस रो की power gamma minus one upon gamma into R C power gamma minus one कोष्टक में रो माइनस वन। दोस्तों ये जो Efficiency है ये हमारी किसकी है, Diesel cycle की है। Okay, thank you.